कि ईयायक सिल्ड दो तरह कि दिखते हैं एक तो यह गया जो अब अभी आप देख रहे हैं विंज पूरा मुन करने में यहां पर रहे होंगे P T 1818 एpal क奖ा था ठीक है यह थी कहाने हैं था पी हमारा फी गोट अग मता ख्यूंड आप सीड तो हाप सीड़ में तो ज्यादा दिकत नहिए होता है क्या यहां पर हम लोग कटर का भी इस्थमाल कर लेते हैं कटर से भी कट कर के निकाल लेते हैं तो मैं दोनों बता दूं या फिर एक फूल वाली बता दो जैसा आप लोग बोलेंगे चैट में लिग दीजेगा बोलने का ज़वरत नहीं है चैट में में संगल लिखियेगा बोथ या सिंगल बोथ में दोनों सिंगल में ठीक है यह सिल्ड ना अभी हाँ जो यह जो बोड है अभी हमारा पीसीबी स्टेंड में फिक्स हो चुका है ठीक है अब यहाँ पर करना क्या है कि देखिए इसमें यह ब्लैक गुलू दिया गिया है आप देख पा रहे होंगे कि ब्लैक गुलू इस सील्ड में दिया गिया है क्यूं दिया गिया है तो क्योंकि अगर हमारा फोन वाटर वेगर यह जो tweezer है ना यह tweezer की नोक भी ले सकते हैं और इसको गरम करना है 240 की temperature से कितना 240 का temperature होगा और 4 का air होगा ठीक है देखिए मैं सबसे पहले यहां से इस black glue को हटाता हूँ देखिए यह आराम से प्यार मुहपत से निकल रहा है ठीक है कोई जोर जवरदस्ती है आप देखते ज हुआ रहता है देखिए कितना आसानी से यह निकलता है बिना हीट किये यह हटेगा नहीं अगर हम इसको हल्का सा हीट करेंगे यह एकदम मस्ती में निकलता जाएगा हमारा क्या हुआ यहां से पहले सारा क्लू को हमने खतम कर लिया यहां भी क्लू लगी हुई है तो इसको भी हम हल्का सा कट कर लेंगे तो आप समझ के होंगे कि हमने क्या क्या पहले ब्लैक पुलू को यहां से कम जोड किया उसके बाद next क्या करना है यह जो side है न इस side में 11 number blade इस तरह से हलका हलका चलाने है 11 number blade ठीक है हलका सा 11 number इस तरह से blade चला देनी है थोड़ा सा मेहनत कर लीजेगा तो आपका 4 सा भी कोई नुकसान नहीं होगा नहीं तो ऐसे तो आप हरवरी में है तो direct भी निकालेंगे तो थोड़ा heat लगेगा जादा इसमें क्या है कि safely निकल जाएगा यह देखिए हलका हलका हम इसके side side में plate को चला दिए plate क्या करता है इसके मेनत हलका सा दरार पैदा कर देता है ठीक है यह हो गिया अब हम इसमें हलका सा flux डाल देंगे ठीक है थोड़ा सा flux हम इसमें apply कर देंगे हलका हलका अगर ना निकले तो आप 320 भी अपना टेंपरेचर कर सकते हैं मैक्सिमम था 320 ठीक है हाँ नीचे बिल्कुल टीसू लगा हुआ है अब यह स्टिल्ड को आप एक बार ध्यान से देखिए क्या नुकसान हुआ इस स्टिल्ड में देखिए यही था लगा हुआ क्या हमारा नुकसान हुआ जी पीपीडी हमने अपलाई नहीं किया ठीक है पीपीडी नहीं किया अपलाई बिना पीपीडी का हमने निकाला पीपीडी इसलिए नहीं मैं अपलाई किया मुनेर जी देखिए पीपीडी में होता क्या है कि अगर मैं PPT डाल क्या भी बताता तो कुछ लोग क्या करता है ना जादा PPT डाल देते हैं उनको ना थोड़ा idea का problem होने के वज़ा से वो जादा डाल देते हैं जिस वज़ा से वो PPT क्या होता है अंदर की IC तक पहुंच जाता है और सर्कीट गंदा हो जाता है इसलिए बिना PPT का भी निकल जागा वधी कत नहीं है हरी जी अंदर जो IC लगा हुआ है वो मैं आपको दिखाता हूँ कि अंदर हमारा यह IC लगा हुआ था ठीक है यह सब सारी IC अंदर लगे हुए थे अब आप देख सकते हैं कि की IC में problem आया है ठीक है अब आप देख सकते हैं क्या हमारा यहां WTR में कोई problem है कोई ball हमारा बाहर निकला है मैं clean करके आपको दिखाता हूँ देखें क्या इस WTR में कोई दिक्कत है कोई ball ऐसा लगता है कि बाहर फेक दिया है सर इसका तो ball बाहर निकल गया यहां तक छोड़िये नहीं यहां देखिए यह black जो लंबी वाली 4G IC है इसके अंदर से देखिए कोई ball बाहर निकला है कोई ball या PPD बाहर निकला अब ध्यान से देखिए इसका glue मैंने यहां cut किया था क्योंकि यहां seal जो है वो joint था ठीक है इसको मैंने cut किया है इसको तभी ही जी बिलकुल लगा सकते है ठीक है ध्यान से देखिए कि हमारा क्या इस IC का एक भी कोई ball बाहर फटा ball बाहर निकला जैसे आप लोग नहीं गरम करते हैं तो उतना अंदर से ball फटके बाहर निकल जाता है ऐसा IC में भी कोई दिक्कत नहीं है और यहां भी हमारा कोई दिक्कत नहीं है एक भी components देखिए कि उखर गिया हो ठीक है कुछ भी ऐसा चीज कि हमारा कोई components उखर गिया हो एक दम चेक करते जाएं कहीं से हमारा 1% का भी नुकसान नहीं है कहीं से कोई नुकसान नहीं है ठीक की हमारा क्या है हात ai full tilt है और अराम से निकल गया कोई दिक्कत समें हमें नहीं आया ठीक है अब मैं दिखाता हूं आपको फूल जो हाप सिल है उसको हाप सील इससे ज्यादा आसान है कि थी हमें अपना SMD दिखा दूँगा मैंने कल भी दिखाया था कोई बात में SMD दिखा देता हूं आपको देखिया हमारा SMD को हुँसा है कि देख रहे हैं क्विक 802 यह इसमें हमारा सोल्लिंग भी है और SMD भी है दोनों है इसके अंगर ठीक है और देखिये एरिया के वोल्टेज पर भी डिपेंड करता है हमारे साइट अच्छा रहता है वोल्टेज की कोई कमी नहीं रहती है ठीक है वोल्टेज पर भी हमारा SMD का परफॉमेंच डिपेंड करता है अब इसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ छोटा हाप सिल्ट छोटा वाला हाप सिल्ट उसमें कोई जादा ऐसा नहीं है वो तो बहुत आसान है लेकिन फिर भी सवाल है तो सवाल में पूरा करता हूँ इस तरह से सफाई कर लेना है और लेडी मैंने इसको टीशू पेपर पे डाल रखा है और लेडी इसको मैंने टीशू पेपर पे डाल रखा है समर घुराई जी पूछ रहे हैं सर आपका साउंड बहुत ही लो आ रहा है क्या जैकरेशन जी वाके ही साउंड बहुत ही लो है सब ठीक ठाक तो है कि नहीं या कान में लगा हुआ है या फिर नीचे है फ़रा ध्यान दीजेए मेसेज में लिखिये साउंड सही हुआ या नहीं सबकी प्रॉब्लम हमें समझने है कोई दिकत नहीं है साउंड फिर भी कम है तो मुझे बताईए समर जी चैट में लिखिये ठीक है या नहीं है अब इसके बाद हम लेंगे यूनिवर्सल एस्टेंसिल चोटी जितनी भी चोटी वेगर है आईसी है उन सब चीज के लिए हमें सेपरेट की जवरत नहीं है यहां छोटी केमरे में देखिये मेरे हाथ में यूनिवर्सल एस्टेंसिल है यूनिवर्सल एस्टेंसिल के बारे में चरा समझ लीजे कि ये जो जितना भी बड़ा बड़ा एडिया है ये इस्तमाल होता है बड़ी IC की पॉल बनाने के लिए जैसा कि CPU MMC वेगरा छोटी IC के लिए इसमें उपर में छोटा खाचा दिया गिया Small IC के लिए Small IC के लिएसमे राजे जी पूछ रहे है मेरा लाइफ में डिसोल्डर वाइर ठीक से यूज नहीं कर पाया क्यों राजे जी क्यों नहीं यूज कर पाया अब ही आप यूज कीजिए दिक्कत हो रहा है तो डिसोल्डर वाइर कौन सा क्वालिटी इस्तमाल करना है इस पे भी डिपेंड करता है ठीक है डिसोल्डर वाइर की क्वालिटी मार्केट में घटिया से घटिया एवलेबल है 20-30 से रूपे में वो वाली नहीं चलेगा मोवाली रिपेरिंग में कम से कम चलेगा 200-500 रुपे वाली डिसोल्डर वाइर ठीक है, mobile repairing के लिए, जो की बहुती लचिला, soft होता है, वो बाले चलेगा, electronics में सारा गुला सब चल जाता है, इसमें नहीं, तो यहाँ देखिए, यह छोटा वाला जो खाचा है, यह अपना इस्तमाल होगा इसमें, अब हमें देखना है, कि इस IC के लिए हमें कौन सा लगेगा तो मैं एक clue बताता हूँ, यहाँ देखिए, IC का जो ball है, वो seed में है या cross में है, तो यहाँ IC का ball जो है, वो seed में है, देखिए, यह सामना सामनी है, यह seed में है, तो हमें सीधा सा अपने estencil पे आ जाना है, seed वाले area से मिलाना है इसको, यह देखिए, यह देखिए, seed वाला area स इसमें बिल्कुल नहीं आएगा, फिर यह cross है, इसमें भी बिल्कुल नहीं आएगा, इसमें उमीद है, आना च्छा है यह, देखिए, इसमें भी नहीं आया, कोई बात नहीं है, आगे बरहेंगे, यह तो cross है, इसमें भी नहीं आया, यह देखिए, यह हमारा इसमें आ गिय इतना आसानी से मैच हो गया एस्टेंसिल अब हम ये छोटा वाला हिस्सा को clean कर लेंगे क्योंकि इसमें ओल्लेडी रिवॉल हुआ था तो सफाई नहीं किया गया है तो हम इसको clean कर लेंगे अब हम इस्पे क्या करेंगे? इस तरह से लगाते हैं ठीक है अब आप यहां पे देखिए कि हमारा एस्टेंसिल बरोबर बैठा या नहीं बैठा अगर क्लियर नहीं दीख रहा है तो मैं और सफाई कर लेता हूं इसको अब देखिएगा युनिवर्सल इस्टेंसिल में क्या होता है एक्स्ट्रा बॉल बनते हैं इस्टेंसिल क्लीन कैसे करते हैं तो जो आपका ना क्लीनर है जो आप अच्छी क्वालिटी का क्लीनर इस्तमाल करते हैं उस क्लीनर को इस ब्रस पे ले लिजिए और इस्टेंसिल के बॉल में ऐसे ऐसे क्वालिटी का होना चाहिए मार्केट वाला ये वाला क्लीनर से नहीं साब किजगा नहीं होगा साब ये देखे ये जो मार्केट में 50-50 रुपया में मिलता है न फुस फुस वाली ये सब क्लीनर किसी काम का नहीं हम लोगों के के लिए यह किसी काम का नहीं यह चार्जिंग तक ही सही है यह तो क्लीनर आपका पेश्ट होना चाहिए हमने क्या धियान देना है कि जब हमारा आईसी लग जाता है तो सबसे पहला इंडिकेशन आईसी हमें क्या देता है समझेगा इसके अंदर जो हम फ्लक्स डालते थे शुरू में जो आईसी लगाने के अभी वो फ्लक्स क्या होगा automatic IC के चारो side आ जाएगा और वो चारो side bubble होने लगेगा यानि कि bubbling करने लगेगा यानि बाहर निकलने लगेगा वही हमें बता देता है कि हमारा IC लगेगा दूसरा उसको हम sure करने के लिए confirm करने के लिए हम IC को tweezer से हलका सा हिलाते हैं तो IC हिलता है और पुना अपने अस्थान पे आ जाता है बहु जदा नहीं हिलाना है हलका सा हिलाना है जिससे हमें ऐसास हो जाए कि IC अपनी जग़ा पे moment कर रहा है हिल रहा है और वापिस आ रहा है तो ये दो चीज हमें 100% sure कर देता है कि IC लग जुगा है क्योंकि IC के नीचे हम कोई कैमरा नहीं लगा सकते हैं कि भाया सारा बॉल जुटा या नहीं जुटा ये सारा बॉल इसमें 100% जुरा हुआ है ये मुझे विस्वास है क्यों विस्वास है क्योंकि हमारे हर बॉल की जो रिबॉलिंग थी वो perfect थी, एक समान थी, motherboard का जो pad मेंने clean किया, एकदम समान clean हुआ, कोई भी pad छोटा बरा नहीं था, एकदम motherboard भी best एकदम cleaning, सफाई, एकदम चकाचक और IC भी must reballing cleaning, सफाई, तो इसमें हम 110% confirm रहते हैं, कि हमारा अगर इस IC से handset में दिक्कत था, एक बार में phone on हो जाएगा, नही तो आप पहले, आप लोग क्या कीजे, कि आपके पास जितने भी scrap board है, power IC कल practice कीजे, और फिर next day, जिन्दा mobile का power IC निकालिया और डालिया, नहीं on होता है, हमको बताएगे कि सर नहीं on हुआ, ठीक है, क्यों नहीं हुआ, फिर हम बताएगे, ठीक है, तो इस तरह से practice level में रख आया, ताकि मुझे ये सकना हो, कि आपकी IC लगी, कि या फिर उपर में खली हील रहा है, और problem कहीं और ढूंद रहा है, ऐसा नहीं होना चाहिए, mobile phone में, जो 90% जो लोग miss कर जा रहे हैं, फिनिसिंग की वज़ा से, 90% लोग फिनिसिंग की वज़ा से, और सोचने वाली बात ह है, कि हम लोग जो आज double day कर रहे हैं, CPU reballing कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं, क्योंकि ना उसके अंदर जो PPD है, उसकी life है, एक से और साल बात PPD क्या होता है ना, कमजोर होता है, आप एक चीज़ समझते होंगे, आप अपने घर में जो दिवाल जोडते हैं, सिमेंट से, क्या उ लगता है, उस सिमेंट की एक life है, कि उतना दिल में आपका दिवाल ज़रने लगेगा, गिरने लगेगा, दिवाल भटने लगेंगे, सिमेंट की जो पकर है वो कमजोर होने लगेगा,